है लोग दोस्तों सुवागत आप सभी का आपके अपने चनल ग्रूमंती श्टूट पर आज के ये वीडियो कक्षा वारे बहुत की कर आएगा यानि फिजिक्स कर आएगा और फिजिक्स में हम आपका लेसन टू करा रहे थे तो लेसन टू का ये नेक्स्ट वीडियो और इस संधारेत्र होता क्या संधारेत्र का क्या है कैसे वर्प करता है और इससे आधारित आगसी हमसे हमने बताया था आपको नॉर्मली धारिता के बारे में बताया था और ये भी सिखाया था कि यदि कोई चालक है और इस चालक को यदि हम बारी सिरोत से आवेस देने लगें तो ये आवेस इसकी बारी सतय पर फैल जाता है ये पता है ना आपको कोई भी आवेस जब दिया जाता है है तो वह समान रूप से चालक की बाहरी पर प्यलता है न कि अनदर प्रिवेच नहीं करता हुपारी मित पर अब क्या कहों गया हमने इसको आवेश दिया इस चालक को श्रक एगाने ऐसा मत सोचेगा अपर अब जाने के वागए चुछ के asking मात्रा सन्चित की जा रहीं इस पर हम क्या कर रहे आवेस को इकट्टा कर रहे हैं क्या कर रहे हैं इकट्टा कर रहे हैं और यह इकट्टा यानि कि इस पर हम आवेस को क्या कर रहे हैं संचित कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि इस पर बहुत सारा आवेस संचित हो जाएगा एक निश्चित सीमा तक ही आवेस संचित होगा उसके ब लीक होने लगेगा वाइम में लकेज होने लगेगा इसका भी चालक पर आवेस के निश्यत मात्रहों कर सकतें आथा तो संचित कर सकतें जब हम इसमें आवेज एक निशित मात्रा में कर रहे हैं तो इसकी चालक की धारता भी एक निशित धारता ही रहेगी उसके विद्धुत उर्जा को एक निशित सीमा तक ही बढ़ा सकते हैं बिद्दुत आवेश को उस पर एक निश्यत मात्रा ही संचित कर सकते हैं ठीक है इतना समझ लिए तो अब हमको माल लीजे किसी चालक की ज़ादा धारता चाहिए हमको आवेश सकता है ज़ादा धारता की लेकिन फिजिक्स तो ये कहती है कि भाई इसपर एक निश्यत मात्रा में या आवेश संचित हो सकता है तो उसके लिए अलग से एक संयोजन तयार किया गया एक alternate संयोजन हमने श्टार्ट किया फिर आगे चलके उसी का नाम दिया था संधारतर और संधारतर एक ऐसा संयोजन होता है एक ऐसी युक्ति होती है, एक ऐसा अरेंजमेंट होता है, जिसके द्वारा किसी चालक के आकार में बिना परिवर्तन किये, किसी चालक के आकार में बिना परिवर्तन किये, इसकी धारता को बढ़ाया जा सकता है, और थाक इस पर जो इश्टोर किया गया आवेस है, इस आवेस बढ़जाती है यानि कि कुल मिलाकर बात यह हो गया कि संदारित रे एक ऐसी युक्ती होती है जिसके द्वारा रगा के आकार में बिना परिवर्तन किये उसकी दारता को बढ़ा सकते हैं अर्था उस्से चालक पर आवेश की मातरा को अधिक से अधिक संचित कर सकते हैं यानि बिद्दूत उर्जा को हमें ज्यादा से ज़्यादा इखटा इश्टूर कर सकते हैं समझ में आगी बात चलिएगा आप को नोटसों में सारी मिल जाई कि टें या समायोजन होता है जो जिसके द्वारा हम किसी चालक के आकार में बिना परिवर्तन किये बिना परिवर्तन किये उसके उसकी दार्ता को बढ़ा सकते हैं अर्थात दार्ता कैसे बढ़ती है आवेस का संचे करके अर्थात चालक पर आवेस को संचित किया जा सकता है जिसके द्वारा हम किसी चालक पर आवेस को अधिक से अधिक मात्रा में इस्टोर कर सकते हैं इसके द्वारा संचित कर सकते हैं इसके द्वारा संदारित्र के द्वारा इसकी वर्किंग क्या होती है उसको समझ लेकिन हैं जड़ा संधियेगा इसमें आपको वैसे समझाना चाहता है कि होता क्या है Mitch संदारित्र का सिदांटblick सिदांट पर कारे हमारे पास कोई भी चालक के के यदि हमाईरे पास यह चालक है इस चालक को यदि हम बारी सिरोत से पिलस क्यूं आवेस देते हैं तो यह आवेस इसकी बारी सतय के दूसरा अनावेसित चालक रखते हैं जिसकी बाहरी सत्य के द्वारा प्रेरन प्रभाब द्वारा इसका वारी सत्य पर यहागी यहागी एसके आवेस्पन होगा है इसके पास आई तो तो होगा यह इसकी यहां पर एक मायनास यानि इस पर परवाण में बराबर परंतु प्रिक्रती में विप्रीत आवेश उत्पन हो जाता है किसके द्वारा उत्पन हो रहा है इस आवेश के कारण किसके कारण पारस परिक परेरण प्रवाव द्वारा यह काम किसके द्वारा आवेश उत्पन हो जाता है इसके कारण इसके बीत्री सत्य पर यहांपर विप्रीत प्रिकार का आवेश उत्पन हो जाता है है इस तरीके से यह चालक पर नोगे उससमें आवेश उत्पन हो जाता है। तीक है चलिएगा अब होता क्या है कि इसका इसमें क्या करते हैं इसकी बारी सते को हम प्रत्वी से जोड़ देते हैं इससे जोड़ देते हैं प्रत्वी से प्रत्वी को क्या माना जाता है कि प्रत्वी में बहुत सारे अनंत इलेक्ट्रॉन है तो जितना इसका धनावेस है तो यहां से प्रमा द्वारा निरावेशित हो जाता है तो इसके इसके प्रवाब को कम कर देती है इसकी धारता आपने बढ़ने लगती है दारता क्यों बढ़ जाती है क्योंकि अब आप ऐसा समये कि यह चालक है पर इस पर कुछ आवेज है जब इस पर कुछ आवेज है तो इसकी धारता होगी Q वट्टे V iventasasasasasasasasasasakasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasas हमको हमको बढ़ाना है तो उसमें दो चीज़े यहां तो इसका हावेस बढ़ादो यह फिर उसका क्या करो वहलं को सब्सकार दो Senate अनै यहां तो किरिदाहरा को सब्सक्राइब रख था इस टैक से नहीं समझ पा रहे हो तो देखिए गार समझो दूसरा एक सिंपल सा तरीका आपको समझा जैसे मेरे पास में एक चाला अब मैंने इसको क्या किया बाहरी स्क्रोप से प्लस क्यू पूलम आवेश दिया तो ये इसके बाहरी सत्य पर समान रोप से क्या हो गय थिक है अब इसके दूपास में मैंने एक दूसरा अनावेशित चाला क्लग दिया इस तरीके से अनावेशित चाला रख दिया तो पारस पर एक प्रेवर्ण प्रिवाग दुआरा इसके बीतरी सत्य पर यहां रिण आवेस उत्पन हो जायेगा उतना ही दढ़ावेस उत्प बाब दुवारा ठीक है, चलिएगा, तो यह यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं होई आपको, अब क्या होगा? इसका यह रिण आवेश इस चालक के विवब को कम करने की प्रियास करेगा, और इसका धन आवेश इसके चालक के विवब को बढ़ाने का प्रियास करेगा. तो यहा शाहता है। जब हम इसको प्रतवी से जोड देते हैं, जिसको अर्थ से बहुत करता अठत कोxi कर देप Corporate अनग्त EP, कि इनता होते हैं फिप इन इसके जतना है, जितना भी और रहा लोगा साथ जला जाएंगा तो यहां से पोछ बचे गा नहीं। यहां पर तो सारा दनावेश किस में चला गया प्रत्वी में चला गया तो अब इसके विवव को तो कोई बढ़ाने के लिए नहीं बचा यह रिनावेश इसके विवव को लगातार कम करता रहता है इसका विवव लगातार कम होता जाता है किसके कारण इस विवव कम होने लग इस चालक की जो नाता है वह बढ़ने कम होगा तो क्या होने लगेगी, क्यों चालक की अब ड्राए विवाव को विद्परावान उपाती होती है। तो इसके पास में हमको एक अनावेसित चालक इसके पास में रख देना है और उसकी अपर बाहरी सत्य को प्रत्वी से जोड़ देना है। तो इससे क्या हो जाता है कि इसका विवब कम होने लगता है और इसकी धारता बढ़ने लगती है। वही condition यह पर है, यहां पर यह इन भी सारा धनावेश, जितना भी धनावेश होाँ, प्रत्वी में चला गया। तो इसका क्या होगा धनावेश हो. उसके अंदर का जितना भी धनावेश होता-धम होता जाएगा। इसकी दारिता लगाता बढ़ दी चली जाएगी, तो ये इसकी condition है, ये इसका वो है, तो पुल में लाकर इसको लिखेंगे कैसे हम, चलीएगा इसको लिखेंगे, इससे परवासा करते हैं, इसको चालक एक समझे, इसको चालक भी, तो हम क्या कहेंगे, देखेंगे, तीन condition में आपको बता दे रहा हूँ, कि हमारे पास एक चालक था, ये नॉर्मल चालक ये था, अब हमने इसको क्या है, पहले बारी सिरोत से, सिरोत से पिलस की उपूलम आविश दिया, तो ये इसकी बारी सतय पर समान रोप से भील जाता है, ये ही परवासा हो जाएगी, जब किसी च चालक को पारी सिरोत के द्वारा पिलस की उपूलमा में दिया जाता है, तो ये आवेस उसकी बारी सतय पर समान रोप से वित्रित हो जाता है, जब इस चालक के पास कोई एक अनावेसित चालक रखते ने, तो पारस पर एक अनावेसित चालक भी रख देते हैं, तब पारस प्रिव्बाव द्वारा इस चालक की बितौी सते पर उत्ना की रिण calend explosion हो जाता है उत्ना ही खनाँ या सिंपल बाता में हम यह कह सकते है जब किसे चालक यहको तो इसके पास जब कोई अनावेसित चालक लेकर आया जाता है तो उसकी सतय पर बरावर तरंतु विप्रित प्रिकृति का आवेस उत्पन हो जाता है जब इस चालक को जब इस चालक की बारी सतय को किसी चालक तार द्वारा प्रत्वी से जोड देते हैं तो यह सारा धनावेस प्रत्विस में चला जाता है प्रत्वी में चला जाता है और था प्रत्वी के इलेक्ट्वां द्वारा निरावेसित हो जाता है तो कंडीशन कुछ इस तरीके की दिखाई देती है यह तो धनावेस बचेगा इस तर्ड़ प्रत्वी से जोड देते हैं चला के यह तो यह लगाता रहता है इसके विवाब को कम करता रहता है जिससे इसकी दाता बढ़ जाती है ठीक है तो यह तीन पंडीशन है पहली पंडीशन यह हैं यह ouगी जब किसी चालक को चला किसी चालक एकोड पिलस की बारी प्लस की त्यूं प्लस की बारी सथे पर समान रूभ से वितितव हो जाता है जब इस प्रिवाज़वारा चालक B की भीतरी सतय पर उतना ही रिणावेश बरावर परंतु विप्रीत प्रिक्रिती का उतना ही रिणावेश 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 उतना ह जब चालक B की बारी सतय को प्रत्वी से जोड़ देते हैं तो प्रत्वी के इलेक्टोनों द्वारा चालक B के बारी सतय का धनावेश निरावेशित हो जाता है अर्थात इस चालक B की बारी सत्य का धनावेश प्रतिनी में चला जाता है जिससे चालक B पर केवल घनावेश बचता है जो लगाकार चालक A के विवव को कम करता रहता है अर्थात जिससे चालक A की धारता बढ़ने लगती है ठीक है चलिएगा तो यही इसका concept है यही इसका सिर्दान्त है इसी को संदार्यत का सिर्दान्त कहते हैं चलिएगा तो normally मोटा मोटी कि इन सौं फिवर्ड बूलिए छोटे से सब्दव में जवन पात करें सर्दार्यति पर सिर्दान्त कि सर्दान्त कर दाके कि जिताने पर आदारित कि उस चालक के मैं भूफास रहता है कि इस चालक लीए है तो इसका गा裡 है यह संदिनो अजकर क्या है किसी आदमी को यदि अधिकारी है बहुत अच्छा बना इसको प्ढाई करने पड़ेगी और यदि किसी बुले ना पढ़ोसी को पढ़ासी का लड़का बिगाड़ना है तो इसको क्या गलत आज़तें लगा दो ठीक है तो वो क्या होजाएगा अपने गाना पर यॉँछ थी जखेया पर नहीं के एक ही दाइटा को बढ़ाना है तो इसपर क्या कर दे iis के ब्वा को कम कर दो इसका अपने आपधाया। इसके पास भीजिया ए चैलक रखासerson VI Select कम ने लगता है। देए मुखुरी है थे स्बिट अब इसकी कुछ प्रवावित करने वाले तारक भी होते हैं इसका जादा जीतना इए छे तरपल लेंगे डील कुम उतनु ही डाता बड़ेगी। क्योंकि इसके पास में जैसे कि मालीजे इसको बी दूरी पर रख रहे हैं इतनी ये बी दूरी है जितना इसके रिनावेस जितना इसके पास में रहेगा उतना ही इसके धनावेस को प्रिवावित करेगा यही कम करने का प्रियास करेगा तो इसका विवाव उतना ही ज्यादा क तो ये दूरी पर भी निर्वर करता है इसका छेत्रफल जितना पाम होगा उतना ही इसकी दार्ता बढ़ेगी पक्रिण घ्रफघ तो ज्यादा आवेस आ जाएगा और ज्यादा आवेस आ जाएगा तो उसका विववव जादा हो जाएगा इसलिए हम कम से कम आवेस सजित करने का प्रयास करेंगे ठीक है तो पुल मिलातर बात ही है कि आवेस को कम करने का प्रयास करेंगे और इसकी दार्ता को गढ़ाना है त जब चित्रपल जादा हो जाएगा तो इसका जब धनावेस जादा हो जाएगा तो इसका जयादा विववव जाएगा तो इसकी धारत अपने आपमें कम हो जाएगी तो पुल मिलाकर बात यह है कि धारता दो चीज öंप से निरवर करती है जो शिट्र भल्हक होना चाहिए रखर न कोशिण है छो कहते है थो पुल्हक का छोर्ष करनाम चाहिए चलग का छृत्र पल आप होना चाहिए यह चीज़ है और जितना आवेस आपको ज्यादा करता है इसका जितना ज्यादा आवेस होगा इसका जितना ज्यादा आवेस होगा उतना ही इस पर आवेस उपण होगा और वही इसके विवब को लगाता कम करता रहेगा तो आवेस इसका क्या होना चाहिए आवेस की मात्रा ज ये कनों चेन रुसा स्पाज़ रुप लुप लुब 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 चेन